अस्सलाम टू एवरीवन। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जम्मू एंड कश्मीर के कुछ नए जॉब्स के बारे में। तो मैं आपको बता दूं, क्लास आईवी एक रिक्रूटमेंट निकल के आ चुकी है और डिस्ट्रिक्ट वाइज कुछ पोस्ट्स आउट हो चुके हैं। टेंथ ट्वेल्थ पास एलिजिबल है इन पोस्ट के लिए, लगभग थाउजेंड प्लस पोस्ट्स हैं। अप्लाई कहाँ से आपको करना है, नोटिफिकेशन आपको कहाँ से मिलेगी, वीडियो में हम दो नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो ज़रूर एंड तक देखना और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक भी कर देना। इसके अलावा आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और अगर आप हमारे व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहली नोटिफिकेशन हमारे पास आ चुकी है National Institute of Electronics and Information Technology J and K की तरफ से। तो इस वीडियो में हम दो नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो ज़रूर एंड तक देखना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जम्मू एंड कश्मीर में जो श्रीनगर और जम्मू में सेंटर्स है नाइलेट के, तो उनकी तरफ से ये नोटिफिकेशन निकल के आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हो पोस्ट नेम, उसके बाद आप देख सकते हो सैलरी कितनी है और इन्होंने डिस्ट्रिक्ट वाइज इन पोस्ट को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आप इन डिस्ट्रिक्ट्स में आते हो तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको देखना पड़ेगा कि आपकी उतनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है क्या पोस्ट के हिसाब से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहला पोस्ट काउंसलर, इसमें अगर आप देखोगे तो लगभग दो पोस्ट आए हैं। उसके बाद आउटरीच वर्कर के लिए तीन पोस्ट्स, अकाउंटेंट के लिए आप यहाँ से देख सकते हो दो पोस्ट। इसी तरीके से आप टोटल पोस्ट देख सकते हो सिक्सटीन है और यहाँ से सैलरी भी इन्होंने मेंशन की हुई है, तो यहाँ से आप ये खुद चेकआउट कर सकते हो। अब अगर आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो काउंसलर के लिए लगभग ग्रेजुएशन आपने की होनी चाहिए। और एक बात मैं आपको बता दूं, इसमें कुछ सब्जेक्ट्स हैं सोशियोलॉजी, फिजियोलॉजी, पब्लिक हेल्थ, तो इन सब्जेक्ट्स में आपने ग्रेजुएशन की होनी चाहिए और अगर आपने पीजी भी किया हुआ है तब आप इसके लिए एलिजिबल बन जाते हो और सैलरी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद assistant cum data entry operator की बात करेंगे तो मैं आपको बता दूं ट्वेल्थ पास अगर आपने किया हुआ है तब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल बन जाते हो और कंप्यूटर की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए आपके पास, सर्टिफिकेट होनी चाहिए, तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आउटरीच वर्कर की बात करेंगे तो ट्वेल्थ पास पोस्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें एट थाउजेंड आपकी सैलरी रहने वाली है। उसके बाद अगर हम लीगल कम ऑफिसर की बात करेंगे तो अगर आपने एलएलबी किया हुआ है तब आप इसके लिए एलिजिबल बन जाते हो। अकाउंटेंट की बात करेंगे, अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है कॉमर्स में तब आप इसके लिए एलिजिबल बन जाते हो। उसके बाद प्रोटेक्शन ऑफिसर की बात करेंगे तो अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हो सोशलॉजी या चाइल्ड डेवलपमेंट में तो आप इसके लिए एलिजिबल बन जाते हो, या ग्रेजुएट अगर आप हो तब भी आप इसके लिए एलिजिबल बन जाते हो। अब रहता है सवाल कि आप इन पोस्ट के लिए किस तरीके से अप्लाई कर सकते हो और कहाँ से आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आपको इन पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो डायरेक्टली आपको NIELIT dot G O V dot in Srinagar recruitments पे जाना है और वहाँ से आपको एप्लीकेशन फार्म डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको एप्लीकेशन फार्म को फिलअप कर लेना है। उसके बाद उसके साथ डॉक्यूमेंट साथ रखने हैं और एक पीडीएफ बनानी है। फिर आपको सेंड करना पड़ेगा वो recruitment at the rate of Gmail dot com. तो यहाँ से आप देख सकते हो Recruitment NIELIT at the rate of Gmail dot com पर आपको सेंड करना है टेंथ ऑफ दिसंबर से पहले। तो इस तरीके से आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए, फिर आपका ऑनलाइन इंटरव्यू भी हो सकता है, वो आपको फर्दर पता चल जाएगा। वहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म में नंबर, ईमेल सब कुछ वेरीफाई करके देना है, जो आपको वर्किंग में होगा वही आपको वहाँ पे फिल करना है। इस तरीके से फिर आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए कोई फ़ी वगैरह कुछ भी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब अगर हम दूसरी नोटिफिकेशन की बात करेंगे तो यहाँ से मैं आपको बता दूँ, तो यहाँ से आप देख सकते हो जो ये दूसरी नोटिफिकेशन है ये आई है government of Jammu and Kashmir की तरफ से। तो मैं आपको बता दूं डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट की तरफ से हर टाइम नोटिफिकेशन आती है, मेगा जॉब फेयर लगता है, तो इसलिए हर किसी अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में लगता है। तो यहाँ से आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन आई है जम्मू के लिए। तो मैं आपको बता दूँ government polytechnic college Bikram Chowk Jammu में नोटिफिकेशन आई है। तो इसमें आपको वेन्यू रहेगा जॉब फेयर के लिए जो कि लगने वाला है सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को। तो दस बजे से स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप की क्वालिफिकेशन टेंथ पास है, ट्वेल्थ पास है या ग्रेजुएशन है तो आप इसमें जा सकते हो, पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो इसमें आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन लिंक आपको J A K E M P dot N I C dot in से मिल जाएगी। तो डायरेक्टली आप यहाँ से इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर आपको डॉक्यूमेंट साथ लेने हैं और आपको फिजिकली विजिट करना पड़ेगा वहाँ पे। तो वहाँ पे आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल जाएंगी। तो इसमें लगभग टेन थाउजेंड प्लस वैकेंसीज होंगी, तो ऑब्वियसली जॉब मिलने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। तो आप विजिट कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो जॉब फेयर सिक्स्थ ऑफ दिसंबर को लगने वाला है। इसको आप स्कैन करके भी यहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। बाकी अगर आपको लिंक नहीं मिल रही है तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। तो ये दो नई जॉब रिक्रूटमेंट्स आउट हो चुकी थी आज, मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर कर दूं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर शेयर कर देना अपने दूसरे दोस्तों तक, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी और टॉपिक पर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।